नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि घर मालिक मिस्त्री ठेकेदार के द्वारा जो मिलजुल करके ये पैसा बचाने का तरीका निकाला गया है, क्या ये सही है या फिर फ्यूचर में जा कर के ये कोई धोखा दे सकता है। पूरी चीज़ ही पूरी दोस्तों टेक्निकल जो टर्म है वो भी मैं इस वीडियो में जो है वो कवर करने वाला हूँ। कहीं मत जाइए वीडियो पे, बस दो मिनट आप दीजिए, मैं आपको बहुत सारे इससे रिलेटेड जितने भी जानकारी है पूरी चीज़ें मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहले देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो बाहरी दीवार है, ठीक है, अंदर में तो बाद में जाएंगे, पहले जो बाहरी दीवार है आप देखेंगे कहीं भी ground beam नहीं दिया गया है, ठीक है, ground beam का कोई नामो निशान नहीं है बाहरी दीवार में। देख सकते हैं दोस्तों क्रैक्स पड़ना स्टार्ट हो गया, मतलब कि ये ईंट जो है वो सेटल डाउन होना स्टार्ट हो गया है। कुछ भी कीजिए, बाहरी दीवार में जो चौहद्दी है दोस्तों इस घर का, उसके नीचे में एक ground beam बिना सोचे समझे दोस्तों आपको देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद दोस्तों ब्रिक वर्क करने के बाद में यहाँ पे plinth beam तो बाहरी दीवार में भी देना ज़रूरी है, लेकिन नीचे में जो बीच का पोर्शन है दोस्तों वहाँ पे अगर ground beam ना दिया जाए तो कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं होती है दोस्तों। इसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि प्लिंथ लेवल पे जैसे ही आपका काम पहुंचे, plinth beam इस तरीके से ढलवा सकते हैं। पहला गलती आप देख सकते हैं, यहाँ पे ground beam नहीं दिया गया बाहरी दीवार में, अंदर में नहीं देंगे चलेगा, लेकिन बाहरी दीवार में आपको ground beam किसी भी हालत में दिलवाना ही दिलवाना है। तभी दोस्तों मिट्टी, अभी तो लोड भी नहीं है, मिट्टी का लोड आएगा दोस्तों, ये बाहर की तरफ इस दीवार को ढकेलना चाहेगा, ठीक है। तो उस समय एक साइड लोड पड़ने से क्या होता है कि दीवार टेपर होता है, टूटता है, क्रैक्स आते हैं। या फिर देख सकते हैं बरसात का सीजन है, अपने आप से भी दोस्तों मिट्टी धंस रही है और हमारा जो ब्रिक वर्क है वो नीचे की तरफ धंसता जा रहा है। ब्रिक वर्क धंस रहा है, ऐसा नहीं है कि बीम धंस रहा है, बीम कहीं से भी कोई धंसने वाला नहीं है दोस्तों। फ्रेम्ड स्ट्रक्चर जो घर बनाए जाते हैं, ईंट पे बहुत ज़्यादा लोड नहीं आता है, इसके ऊपर जो भी ब्रिक वर्क किए जाएंगे सारा का सारा लोड ये बीम उठाने वाला है और कॉलम के थ्रू नीचे की तरफ ग्राउंड की तरफ ट्रांसफ़र करने वाला है। तो बीच में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इस तरीके से पैसे आप बचा सकते हैं। बीच में कहीं भी ground beam देने की आवश्यकता नहीं है, मिट्टी भरिए, कोई दिक्कत नहीं है, चारों साइड आपका दीवार लगा हुआ है, ये आपको मिट्टी के बाहर जाने से रोकेगा, फर्श वगैरह उखड़ने की कोई समस्या नहीं आएगी दोस्तों। बाकायदा आपको जो फर्श बनाने का जो तरीका है, जो मिट्टी भरने का तरीका है, वो आप समझ लीजिए कि 10 इंच मिट्टी एक बार में भरना है। किस तरह से भरना है हमारे चैनल पे अपलोड है, उसको आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये ground beam नहीं देना बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, आप देख सकते हैं इसका नुकसान स्टार्ट हो गया है। बीच में नहीं दीजिएगा चलेगा, और इस तरह से बहुत पैसों की बचत की जा सकती है, बशर्ते बाहरी दीवार में दोस्तों एक ground beam आप दिलवा लें। फिर मिलते हैं, उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये चीज़ें बहुत कोई इसका फ़ायदा उठाएंगे। नमस्कार, धन्यवाद।